Okay, so class we are going to start a new uh, topic which is semi-technical description of a typical flowering plant. अब यहाँ पर क्या होता है कि टिपिकल फ्लावर जो होता है, मतलब जो नॉर्मल फ्लावर होता है, उसका डिस्क्रिप्शन हमको कैसे करना है, क्या करना है, उसका कौन सा मतलब लाइक उसका कैलेक्स करोला देखकर हमको कैसे मालूम पड़ेगा कि वो कौन सा है। तो वो सबसे ईजीएस्ट और सिंपल टेक्निक और साइंटिफिक टेक्निक से हम उसको कैसे पढ़ सकते हैं, इसमें हमको वो सब दिया है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। Various morphological features are use to describe a flowering plant, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे वेरियस मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स हैं जो लाइक uh, प्लांट को डिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है। The description has to be brief in a simple and scientific language. मतलब डिस्क्रिप्शन जो होना चाहिए वो एकदम ब्रीफ में, मतलब लाइक उसका एक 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 चीज़ एक एक डिटेल में देखने होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए और साइंटिफिकली होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग साइंस पढ़ रहे हैं तो हम लोग को साइंटिफिकली उसको देखना होगा, ठीक है। The plant is describe beginning in its habit. Veg सबसे पहले इसका वेजिटेटिव कैरेक्टर्स देखते हैं, ठीक है। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में क्या क्या आता है, रूट, स्टेम एंड लीव्स। उसके बाद उसका फ्लोरल कैरेक्टर इन्फ्लोरेसेंस देखते हैं और उसका फ्लावर पार्ट्स देखते हैं, ठीक है। आप after describing various part of plant a floral diagram and a floral formula are presented. Floral formula represented by by represented by symbols. अब उसका सिम्बॉल्स क्या होता है हमको वो देखना है। तो इन फ्लोरल फार्मूला, फ्लोरल फार्मूला जो होता है बेसिकली जो साइंटिफिकली होता है, तो उसमें जो फ्लोरल फार्मूला है तो B R stands for bracteate, ठीक है। जो बी आर है हमको ब्रासिटी लिखना है तो बी आर हम छोटे में लिख सकते हैं B R. K stands for calyx, C for corolla, corolla, P for perianth, A for androecium, G for gynoecium, ठीक है। अब जी और नीचे एक छोटी सी लाइन आपको दिख रही होगी, जी और छोटी सी लाइन, तो this is for superior ovary, मतलब उसका ओवरी जो है वो ऊपर है, एंड जो जी है और उसके ऊपर अंडरलाइन है तो वो इंफीरियर ओवरी, मतलब उसका नीचे है, ठीक है, ओवरी। और जो ये आपको दिख रहा होगा ये साइन सबको पता ही होगा कि ये मेल के लिए है और ये ज़ीरो और प्लस है वो फीमेल के लिए, और जिसमें दोनों है वो बाइसेक्सुअल के लिए होता है, ठीक है। और प्लस और उसके अंदर सब सर्कल के अंदर प्लस जो है वो एक्टिनोमॉर्फिक के लिए है, और जो ये परसेंट का है वो जाइमोमॉर्फिक के लिए होता है, ठीक है। ये सब नेचर है फ्लावर्स के, ठीक है। तो बेसिकली इसमें हम लोग क्या देखना है कि कैलेक्स करोला क्या है, कैसे होता है, ओके। आप ये डायग्राम भी देख सकते हो, इसमें सब दिया हुआ है कि कैसे आप लिख सकते हो कि अच्छा ये नीचे है तो मतलब ये क्या है, सुपीरियर ओवरी है, कैलेक्स कितने हैं, करोला कितने हैं, कोरोला चार है, कैलेक्स टू प्लस टू मतलब फोर है, ये बाइसेक्सुअल है, प्लस मतलब एन एनोमॉर्फिक होता है, ठीक है। और ए टू प्लस मतलब एंड्रोशियम है और दो है और चार है। तो ऐसे ही आप कर सकते हैं साइंटिफिकली सिंपल और एकदम ब्रीफली भी ये हो गया, ठीक है। तो हम देखते हैं description of some important families, सब इम्पोर्टेंट फैमिलीज के बारे में डिस्क्रिप्शन कैसे दिया हुआ होता है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। The family was earlier called Pepino Papilionoideae, a sub family of family Leguminosae. It is distributed all over the world, ठीक है। तो ये आपको दिखेगा यहाँ नेक्स्ट पेज में ये, ओके। तो इसमें हम लोग को ये फैबेसिया का पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स क्या है? Tree, shrubs, herb, root with root nodules, ठीक है। अब स्टेम किसका है? इसका इरेक्ट है और क्लाइंबर है, इरेक्ट भी है और क्लाइंबर भी है उसमें, दिख रहे हो आप, ठीक है। लीव्स क्या है? ऑल्टरनेट है, सब सारे लीव्स ऑल्टरनेट है, पिनेटली कंपाउंड और सिंपल लीफ बेस है, प्यूलिविनेट है, स्टिप्यूल है, वेनिएशन रेटिकुलेट है, ओके। फ्लोरल कैरेक्टर में क्या है? इन्फ्लोरेसेंस क्या है इसका? रेसिमोस है। फ्लावर क्या है? बाइसेक्सुअल है, जाइमोमॉर्फिक है। कैलेक्स क्या है? सेपल्स, कैलेक्स के अंदर कितने हैं? फाइव सेपल्स है, गैमोसेफेलस है, इम्ब्रेकिएट एस्टिवेशन है। कोरोला में क्या है? फाइव पेटल्स है, polypetalous, papilionous, consisting of a posterior standard, two lateral wings, two anterior wings, forming a kneel, vexillary aestivation. Androecium कितने हैं? टेन है, di diadelphous, anther deciduous, gynoecium ovary है, सुपीरियर है, मोनोकैपिलरी है, यूनिफॉलिकुलर है, with many ovule, style signal, ठीक है। उसका फ्रूट क्या है? लेग्यूम है। सीड कितना है? One to many, non endospermic है, ठीक है। तो ये सब मैं आपको देख के पता चल जाएगा, लाइक आप इसका पूरे डिस्क्राइब कर रहे हो, मैंने बताया ना सिंपल, ब्रीफली और लाइक साइंटिफिकली। तो ऐसे आपको सारे इम्पॉर्टेंट फैमिलीज का करना है, सारे जितने भी हैं सबका करना रहेगा। इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस क्या है अब इसका, किसका? फैबेसी का, okay. Many plants belonging to the family are source of pulses. अब इसके सारे कितने किससे हैं? पल्सेस से हैं। कौन से कौन से? ग्राम, अरहर, ये सब दाल है, मूंग, सेम, सोयाबीन, एडिबल ऑयल। और एडिबल ऑयल में कौन सा कौन सा आता है? सोयाबीन, ग्राउंडनट। डाई में क्या आता है? इंडिगोफेरा, फाइबर्स, फुडर, ऑर्नामेंटल्स, मेडिसिन, ये सब में इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है किसके? फेबियासी, फेबाशिया के, ओके। और यहाँ पे क्या है? Solanaceae. It's a large family commonly called potato family. ये लार्ज फैमिली है इसकी काफ़ी, और इसको क्या बोलते हैं? Potato family. It is widely distributed in tropics, sub tropics and even temperature temperate zone, ठीक है। इसका वेजिटेटिव कैरेक्टर क्या है? Plants mostly herbs, shrubs and small trees. अब इसमें क्या था? ट्रीज थे, shrubs, herbs, root with root nodules, पर इसमें क्या है? Plants mostly herbs, shrubs and small trees, ठीक है। स्टेम क्या है? हर्बिशियस, रैली, वुडी, एरियल, इरेक्ट मतलब खड़ा रहना एकदम, सिलेंड्रिकल, ब्रांच्ड और सॉलिड।
ओके, और हॉलो हैरी और ग्लैबरस अंडरगो स्टेम इन पोटैटो। ठीक है, इसके लीव्स कैसे हैं? ऑल्टरनेट है, मतलब अलग अलग लीव्स है, सिंपल है, रेयरली पिन्नेट, कंपाउंड, एक्सटिपुलेट, वेनिलेशन, ये सब नाम है। ओके, ये आपको याद करना पड़ेगा, इसका कोई मतलब नहीं, इसका बस नाम ही दिया हुआ है। अब फ्लोरल कैरेक्टर्स क्या है? इन्फ्लोरेसेंस में क्या आता है? Solitary, axillary and cymose as in Solanum. Flower क्या है? बाइसेक्सुअल है, एक्टिनोमॉर्फस है। सेपल है five, united, peristem, valvate aestivation, palate, corolla क्या है? पेटल्स है फाइव, सारे यूनाइटेड है, वॉल्वेट एस्टिवेशन। वॉल्वेट एस्टिवेशन मतलब आपको पता है ना कि जो मैंने पहले लाइक प्रीवियस उसमें बताया था कि टाइप्स ऑफ एस्टिवेशन होते हैं प्लांट फ्लावर्स के, तो वेलवेट होता है, ट्विस्टेड होता है, इम्ब्रिकेट होता है, वैक्सिलरी होता है। तो यहाँ पे वो बता रही है वेलवेट एस्टिवेशन है। वेलवेट एस्टिवेशन में क्या होता है कि जो आ, सारे फ्लावर एक राउंड में हो, एक के ऊपर एक, उसके पेटल्स मतलब उसके पत्ते एक के ऊपर एक नहीं आ रहे वैसा। ओके, ठीक है। Then ये हो गया। और उसका एंड्रोशियम क्या है? स्टेमन उसमें फाइव है, एपिलेट एपिपेटालस है। गाइनोशियम है bicarpellary, syncarpous, ovary superior, biocula bilocular, placenta with many ovules. Fruit क्या है? बेरी और कैप्सूल। सीड्स कितने हैं? मेनी एंडोस्पर्म्स है। फ्लोरल फार्मूला क्या है? यहाँ पर दिया हुआ है, अब देख लो, ठीक है। और उसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है? Many plants belonging to this family are source of good food like tomato, brinjal, potato. Spices में क्या क्या आता है? Chilli, medicine, fumigatory, ornamentals etcetera. Okay, last is the Liliaceae, ठीक है, कॉमनली कॉल्ड लिली फैमिली। अब इसके कौन सी फैमिली से है? ये लिली फैमिली से है। ये क्या रिप्रेजेंट करती है? मोनोकॉटिलिडोन्स प्लांट, ठीक है। इसमें ये बहुत सारे दुनिया में ये फैला हुआ है, ठीक है। तो वेजिटेटिव कैरेक्टर्स क्या है इसके? Perennial herbs with underground bulbs, corms और राइजोम्स। इसके लीव्स क्या है? मोस्टली बेजल, ऑल्टरनेट है, अलग अलग है, लीनियर है, एक्सटिपुलेट विथ पैरेलल वेनेशन। उसका फ्लोरल कैरेक्टर्स कैसा है? इन्फ्लोरेसेंस क्या है? Solitary, cymose, oftenly umbellate cluster. Flower क्या है? बाइसेक्सुअल और एंटीमॉर्फिक। पेरिनथ क्या है? Tepal six, three plus three and often united into tube, valvate aestivation. Androecium क्या है? स्टेमन सिक्स है, थ्री प्लस थ्री ऐसे अलग अलग। एंड गाइनोशियम क्या है? Tricarpellary, syncarpous, ovary superior, tri trilocular with many ovules, axile placentation. और उसका फ्रूट कैसा होता है? कैप्सूल में होता है या तो रेयरली बेरी में होता है। सीड क्या है उसका? एंडोस्पर्म है। फार्मूला, फ्लोरल फार्मूला क्या है यहाँ पर दिया हुआ है। ओके, उसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है? लाइक इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, many plants belonging to the family are very good ornamentals. इसके फैमिली मतलब इसके फ्लावर्स के ऑर्नामेंटल्स अच्छे बनते हैं। यूज़ किस में आता है, मेडिसिन में आता है, वेजिटेबल्स में आता है, ओके, और कॉकलिन में भी आता है, ठीक है। इसके डायग्राम्स भी यहाँ पर दिए हुए हैं, ओके। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। आप एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, उसके बाद कोई भी डाउट होगा तो you can ask me, I will definitely help you, okay. Thank.